So guys, virtual box की complete training. You need to learn virtual box because in company और आईटी इंडस्ट्री एक आईटी इंजीनियर को डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के वर्चुअल मशीन किसी फिजिकल मशीन पर चलाना पड़ता है। एक कंप्यूटर पर दो से तीन मशीन चलाने के लिए उससे भी ज़्यादा मशीन रन करने के लिए हमें किसी न किसी वर्चुअल एप्लीकेशन का इस्तेमाल करना पड़ता है। यहाँ पर हम लोग आज सीखेंगे VirtualBox की कंप्लीट ट्रेनिंग और ये VirtualBox एक वर्चुअल मशीन बनाने के लिए बहुत ही बेस्ट और ओपन सोर्स, यानी कि कोई भी आपको पैसे पे नहीं करना है, फ्री में एक एप्लीकेशन है ओरेकल द्वारा, जिसका इस्तेमाल करके आप different different virtual machine create कर सकते हैं। बट सबसे पहले तो सभी लोगों को wish you happy new year. और इस पर्टिकुलर ईयर में हम लोग काफ़ी एडवांस लेवल पर ट्यूटोरियल्स पढ़ेंगे, देखेंगे, सीखेंगे, समझेंगे। ओके, मैं काफ़ी एडवांस लेवल पर आप लोगों को नए-नए टॉपिक्स आप लोगों को इंक्लूड करके दिखाऊंगा या आप लोगों के लिए प्रोवाइड कराऊंगा। तो सबसे पहले VirtualBox आप लोगों में से बहुत सारे लोगों की डिमांड होगी वीएमवेयर पर, तो वीएमवेयर का भी प्लेलिस्ट मैंने बना रखा है। वीडियो का डिटेल चेक करना, DESCRIPTION बॉक्स, उसमें वीएमवेयर प्लेलिस्ट मिल जाएगा जहां से आप कंप्लीट वीएमवेयर पढ़ सकते हैं। सबसे पहले बात होती है VirtualBox की। VirtualBox हमें क्यों पढ़ना चाहिए और क्या-क्या इसके अंदर फीचर फंक्शंस होते हैं, और ये एक पर्टिकुलर, अ, सारे टॉपिक को कवर करना मैं बताऊंगा। आपको as a IT engineer company में किसी भी मशीन का बैकअप लेना, किसी भी मशीन को एक्सपोर्ट करना, इंपोर्ट करना एंड किसी भी मशीन के प्रेफरेंसेस को सेट करना with the help of virtual box कैसे किया जाता है, सारी डिटेल्स इस वीडियो में मिलेगा। थियरी से लेके लैब तक मैं कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे ए टू जेड सारा कवर करा दूंगा। और हाँ, आप लोगों का कमेंट करो कौन सा प्लेलिस्ट या कौन सा कोर्स आप हमारे चैनल से प्रिपेयर कर रहे हो, ताकि हम उससे रिलेटेड आगे के जो ट्यूटोरियल्स हैं आप लोगों को प्रॉपर प्रोवाइड कर पाएँ। चलिए लेट नहीं करते हैं, वीडियो में स्टार्ट करते हैं VirtualBox की ट्रेनिंग और कंप्लीट यहाँ पे आपको VirtualBox मिलने वाला है। तो सबसे पहले VirtualBox में हम लोग यहाँ पे सीखेंगे कि VirtualBox है क्या। Okay, what is virtual box, तो डिटेल्स में पढ़ते हैं। Virtual box is a general purpose full virtualizer for x eighty six hardware targeted at server, desktop and embedded use. आप देखो VirtualBox का यूज अपने सर्वर या क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम पर इस्तेमाल कर सकते हो और इसके अंदर आप चाहे सर्वर रन करिए चाहे कोई भी क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम को रन करिए, आपका सब चलेगा। एक VirtualBox को इस्तेमाल करके एक आईटी एडमिनिस्ट्रेटर या आईटी इंजीनियर क्लाइंट मशीन जैसे कि Windows operating system like XP हो गया, सेवन हो गया, एट हो गया, टेन हो गया, इलेवन हो गया, अपने फिजिकल मशीन पर इंस्टॉल कर सकता है। इसके अलावा अगर सर्वर की बात करें तो आप लिनक्स का सर्वर इस पे वर्चुअली क्रिएट कर सकते हो, विंडोज़ का कोई भी एडिशन आप इसके अंदर सर्वर का इस्तेमाल कर सकते हो और उस पर काम कर सकते हो। User can create multiple virtual machine using one physical machine, यानी कि एक मशीन के अंदर आप एक ऑपरेटिंग सिस्टम चलाते हो, जैसे आपने अगर विंडोज़ 7 अभी यूज़ कर रखा है या यूज कर रहे हो या 8 10 कुछ भी यूज़ कर रहे हो, तो उसके अंदर अगर मैं कहूँ लाइनक्स भी चलाओ, उसके अंदर मैं कहूँ सर्वर भी चलाओ, तो क्या पॉसिबल है? नहीं, ड्यूअल बूट करना पड़ेगा, बट एक मशीन एक बार में रन कर पाएंगे आप। लेकिन इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन के बिहाफ पर आप मल्टीपल वर्चुअल मशीन रन कर सकते हैं। आगे देखते हैं VirtualBox का जो इंटरफेस है कुछ इस तरीके से आपको दिखता है, जहां पर ये पूरा का पूरा एप्लीकेशन है आपके मेन मशीन पर। देखो यहाँ पे जो हमारा मेन मशीन है वो एक तरीके का एप्पल का ऑपरेटिंग सिस्टम है और मैं मैक ओएस पर ये VirtualBox रन कर रहा हूँ। इस VirtualBox के अंदर यहाँ पे देखो फेडोरा का या अबंतु ऑपरेटिंग सिस्टम या विंडोज़ का कोई भी वर्जन आप इंस्टॉल करके उस पर काम कर सकते हो। ओके, तो ऑलरेडी आपको आगे के सारे लैब मिलेंगे, सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। VirtualBox का जो लुक लाइक है आप देखो, चाहे वो विंडोज़ पर करो, चाहे आप मैक ओएस पर करो, चाहे आप लाइनक्स पर करो, इंटरफेस सिमिलर है। एक एप्लीकेशन पर काम करने आ जाएगा तो इसको किसी भी मशीन पर इंस्टॉल करके आप सारा का काम सेम प्रोसेस में कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन के थ्रू आप मल्टीपल वर्चुअल मशीन, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फेडोरा है, उबंटू है, डॉस है, क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए सेंटोएस हो सकता है और भी बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम है, 8 है, ये सारे ऑपरेटिंग सिस्टम एक साथ इस्तेमाल करने हैं। वन बाय वन नहीं करना आपको, एक साथ आप चाहो तो सारे एप्लीकेशन को इस्तेमाल कर सकते हो, सारे ऑपरेटिंग सिस्टम को यूज कर सकते हो। आगे बात करते हैं डाउनलोड VirtualBox. डाउनलोड करने के लिए हमें कौन-कौन से एप्लीकेशन या प्लेटफॉर्म मिलते हैं, या इस VirtualBox को हम लोग किस-किस एप्लीकेशन या ऑपरेटिंग सिस्टम पर इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम अगर आप इस्तेमाल कर रहे हो, लाइक विंडोज़ 7, XP, Vista 10, 11, तो उस पर भी आपका चलेगा। अगर आपका OS X होस्ट है, यानी कि OS X भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, इसके ऊपर आप चलाना चाहते हो तो भी चला सकते हो। लाइनक्स के किसी भी डिस्ट्रीब्यूशंस पर चला सकते हो, सोलरीज वगैरह के ऑपरेटिंग सिस्टम पर चला सकते हैं, ओला-, ओलारिस का जो ये ऑपरेटिंग सिस्टम्स वगैरह है, है ना, ओलारिस 11 IPS होस्ट वगैरह पर भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो नो मैटर कि आप विंडोज़ पे हैं, लिनक्स पे हैं, एप्पल के ऑपरेटिंग सिस्टम पर हैं, आप सभी जगहों पर इस एप्लीकेशन को इजीली डाउनलोड करके इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे एक बेस्ट पॉइंट है इसका कि ये एक फ्री ऑपरेटिंग सिस्टम है। There is no need to pay any amount for this particular application. ये बिल्कुल फ्री है, लाइट वेट है, 150 MB के अंदर ये पूरा का पूरा एप्लीकेशन आपको मिल जाता है। यानी कि आपके मशीन पर दो चार दस जी बी की ज़रूरत नहीं है, एक सिंपल दो सौ तीन सौ एम बी के एप्लीकेशन में आप इसको, मतलब स्पेस में आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे और काम कर पाएंगे। ओके, चलिए आगे बात करते हैं।
इतना हो जाने के बाद जस्ट नेक्स्ट करते हैं मेन्यूज ऑप्शन। VirtualBox में तीन मेन्यू आइकन्स दिए हुए हैं। जब आप VirtualBox को ओपन करते हो तो यहाँ पे देखो फाइल है, मशीन है और हेल्प है। इन तीन मेन्यू ऑप्शन से आप पूरा का पूरा अपना वर्चुअल मशीन मैनेज कर सकते हो। फर्स्ट ऑप्शन जो है ये फाइल ऑप्शन है। फाइल ऑप्शन में आपको क्या मिलता है, प्रेफरेंसेस रिलेटेड डिटेल्स मिलती है, where you can set your virtual machine preferences and default location क्या होना चाहिए, सारी चीज़ें कर सकते हैं। इंपोर्ट, एक्सपोर्ट, इसका शॉर्टकट की यहाँ पे दिया हुआ है। शॉर्टकट कीज़ को बहुत ज़रूरी होता है इन वर्चुअल मशीन या वर्चुअल एप्लीकेशन को पढ़ते समय। तो मैं आपको V M ware sorry virtual box का कंप्लीट शॉर्टकट कीज़ आपको प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। जस्ट इसी के बाद आप वहाँ से देख सकते हैं और अपना शॉर्टकट तैयार कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। न्यू क्लाउड वीएम चलाना है तो भी आप यहीं से चला सकते हैं। Virtual media manager, network manager, network operational operations manager, check for update, reset all warning and exit कर सकते हैं। So these all settings are come under file option, menu option. Second आपका आ जाता है machine, where you can add new machine और you can add virtual hard disk, मतलब डायरेक्टली आप डिस्क वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। सारे ऑप्शंस यहाँ पे मिल जाते हैं। शॉर्टकट कीज़ यहाँ पे दिया हुआ है जिसका इस्तेमाल करके आप ये मेन्यू ऑप्शंस के अंदर सब मेन्यूज़ को फॉलो कर सकते हैं या डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। थर्ड जो आइकन्स या मेन्यू आपको मिल जाता है हेल्प का मिलता है, where contents, virtual box website, virtual box bug tracker, virtual box form and Oracle website, about virtual box. आप पढ़ने के लिए या अपने VirtualBox से रिलेटेड डिटेल्स को फाइंड करने के लिए हेल्प ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप वीएम सॉरी VirtualBox से रिलेटेड हेल्प ले सकते हैं। बाकी अगर नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे लैब मैनुअल, लैब मैनुअल में हम लोगों को ये लगभग में छः टूल हैं या पांच टूल इसके अंदर आता है मेन टूल के अंदर। तो इन फाइव टूल्स को हमें क्या करना होता है, प्रॉपर तरीके से परफॉर्म करना होता है, प्रैक्टिकली समझना होता है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग लैब मैनुअल को। इस लैब मैनुअल में हम लोग प्रेफरेंसेस की सेटिंग देखेंगे, where you can set the default preferences for your virtual machine, like what is the storage, what is the location of your virtual machine, कि मतलब आप अपना वर्चुअल मशीन इंस्टॉल करें तो किस लोकेशन पर इंस्टॉल हो। जैसे कि आपके कंप्यूटर पर सी ड्राइव है, डी ड्राइव है, ई ड्राइव है, एफ ड्राइव है, ये सारे हैं। तो इन सब चीज़ों को आप मैनेज कर सकते हैं और किसी भी लोकेशन को सेलेक्ट करके आप उस जगह पर अपना वर्चुअल मशीन सेट कर सकते हैं।
इंपोर्ट कर सकते हैं। इंपोर्ट में अगर आपकी बनी बनाई मशीन है पहले से तो डायरेक्टली आप उसको इंपोर्ट कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जहाँ पे बनी बनाई मशीन मिलती है, वहाँ से डायरेक्टली डाउनलोड करके आप इंपोर्ट कर सकते हो। नेक्स्ट आपका ऑप्शन आ जाता है एक्सपोर्ट ऑप्शन। एक्सपोर्ट ऑप्शंस में जैसे कि आपने एक नया मशीन पूरा रेडी कर दिया, सब कुछ ओके है, इंस्टॉल कर दिया, काम कर रहा है। अब उसको आप सेव करना चाहते हो, इनकेस अगर आगे चल के आपकी वीएमवेयर मशीन में कोई प्रॉब्लम हो तो आप अपना न्यू मशीन दोबारा से रिस्टोर कर पाएँ। So you can export your new machine and also you can create new option, new machine. यहाँ से आप एक नई मशीन क्रिएट कर पाएंगे इस ऑप्शन से। एंड ऑल्सो एक और ऑप्शन ऐड करना सर करने से भी आप एक न्यू मशीन और एक मतलब कि डायरेक्टली वीएचडी वगैरह ऐड कर सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं क्या है VirtualBox का। बस ये सारा का सारा डिटेल्स है और इन सभी चीज़ों को हम लोगों ने मैनेज करना है। आगे अब हम लोग एप्लीकेशन ओपन करते हैं, डाउनलोड करते हैं और सीखते हैं। अब VirtualBox application ऑलरेडी मेरे पर इंस्टॉल है, मैं अपना यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। आपको कहाँ से ये डाउनलोड करना है उसको मैं दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपको अपना वीएमवेयर सॉरी आपको VirtualBox ओपन करना है, या अगर इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो सिंपल आप अपना ब्राउज़र ओपन करेंगे और इस ब्राउज़र पर आप टाइप करेंगे VirtualBox. सिंपल इतना टाइप करके एंटर की प्रेस कर देंगे एंड आप यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। क्लिक करेंगे फर्स्ट लिंक पर और यहाँ से आपको download virtualbox 6.1 new edition है। ये ओरेकल द्वारा पूरा का पूरा ऑर्गेनाइज्ड या मैनेज करा जाता है एंड यहाँ से आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये ऑप्शंस मैं आपको समझा चुका हूँ। यहाँ से अगर आप विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करो तो विंडोज़ पर क्लिक करोगे, 103 एम बी का सॉफ्टवेयर है, ये मिल जाएगा और डबल क्लिक करके आप सिंपल इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉलेशन करना कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत आसानी से आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे और ये ओके हो जाएगा। इतना करने के बाद सिंपल आप इसको क्लोज कर दें। आप कोई भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे कि मैं चाहता हूँ फेडोरा को डाउनलोड करना और इसको इंस्टॉल करना, तो फेडोरा पर क्लिक करेंगे, फेडोरा का फर्स्ट लिंक ओपन करेंगे। ऐसे आप विंडोज़ 7, विंडोज़ 8, विंडोज़ 10 या लिनक्स का या विंडोज़ सर्वर का कोई भी इमेज डाउनलोड कर लेंगे जहां से आप काम करेंगे। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन है। वैसे मैं यहाँ पे फेडोरा के बारे में नहीं समझा रहा, बट यहाँ पे मैं वर्क स्टेशन को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से सिंपल इसको सेलेक्ट करना है डाउनलोड ऑप्शन और ये डाउनलोड हो जाएगा। ये सबसे लाइट वेट ऑपरेटिंग सिस्टम है, एक दो जी बी के अंदर आपको ये मिल जाता है कम्प्लीटली। और ये डाउनलोड हो जाने के बाद जस्ट आपको आगे का प्रोसेस स्टार्ट कर देना है। तो इतना करने के बाद सिंपल मैं यहाँ से आ जाता हूँ अपने ओरेकल VirtualBox मैनेजर पर और यहाँ से हम लोग मशीन सेटअप स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले आप देखो प्रेफरेंसेस में देखते हैं, तो एक-एक सेटिंग को मैं समझा दे रहा हूं ताकि आपको आगे काम करने से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम ना हो। फर्स्ट ऑप्शन प्रेफरेंसेस है, इस पर क्लिक करेंगे अगर आप तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा general option. In general option you can select default machine folder कि आपका जो मशीन है वो कहाँ पर इंस्टॉल हो। तो अगर मैं यहाँ पे, अ, user E S S T virtual box, मतलब ये कोई यूज़र है, यूजर का नाम ई एस एस टी टू है, इसके अंदर एक VirtualBox का फोल्डर है जिसके अंदर ये पूरा का पूरा इंस्टॉल होगा। अगर आप इसका लोकेशन सेट करना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्लिक करिए, अदर करिए। अदर करने के बाद जैसे मैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स को सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं डायरेक्टली मतलब यहीं पे सेट कर देते हैं, या एक नया फोल्डर आप चाहो तो यहाँ से क्रिएट कर सकते हो। मैं यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ एक VirtualBox, एक प्रॉपर तरीके से मैनेज फॉर्म में हम लोग यूज़ करते हैं एंड इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। अब आपका जो भी इंस्टॉलेशन होगा इस पर्टिकुलर लोकेशन पर होगा। ऑथेंटिकेशन में आपको कुछ भी चेंजेस नहीं करना है। इनपुट, कीबोर्ड का इनपुट, यही आपको समझाना था, ये शॉर्टकट कीज़ है, ये आपको याद कर लेना है अगर आप स्मार्ट वे से काम करना चाहते हैं तो। पहला ऑप्शन देखो, कंट्रोल शिफ्ट ए से आपका क्लाउड प्रोफाइल मैनेजर ओपन होगा। ऐसे ये सारे ऑप्शंस होते हैं। ओके, यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट टी है लो लॉग व्यूअर करने के लिए, लॉग व्यू फाइंड देखने के लिए कंट्रोल शिफ्ट एफ है। ऐसे करके ये सारे ऑप्शंस दे रहा है। क्लाउड मैनेजर ओपन करने के लिए, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने के लिए भी यहीं पे कंट्रोल आई दिया हुआ है, इंपोर्ट अप्लायंसेस। जैसे कि आपको इंपोर्ट का ये ऑप्शन अगर डायरेक्टली ओपन करना है तो कंट्रोल के साथ क्या प्रेस करेंगे, आई। अगर मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हो लाइक कंट्रोल, मैं इसको अगर क्लोज कर दूं और यहाँ पे प्रेस करूं कंट्रोल आई, आप देखो ये चीज़ ओपन हो जाएगा। ये डायरेक्टली यहाँ से भी ओपन हो जाएगा और इसको क्लिक करेंगे तो ये भी ओपन होगा। इसके जस्ट आगे आप अपडेट सेटिंग रख सकते हैं। आप डेली इसको अपडेट चेक करना चाहते हैं, दो दिन पाँच दिन जैसा करना चाहते हैं वैसा कर दें। आप थोड़ा सा गैप करके करें, फाइव डेज या वन वीक का, ताकि डेली बेसिस पर आपके सिस्टम पर लोड ना हो। एंड देन जस्ट आप लैंग्वेज सेटिंग कर सकते हैं। डिस्प्ले का डिफ़ॉल्ट सेटिंग क्या रखना है आपको वो से, चेंज कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। ऑटोमेटिक नन हिंट जो कुछ भी आप यहाँ से मैनुअली सेट कर सकते हैं। इसके अलावा नेटवर्क मैनेजर आप यहाँ से मैनुअली चाहें तो मल्टीपल नेटवर्क मैनेजर ऐड कर सकते हैं। ये सब आप आगे आपको बताया जाएगा। एक्सटेंशंस, प्रॉक्सी वगैरह सब लगा सकते हैं। तो ये हमें प्रेफरेंसेस के अंदर मिलता है। इंपोर्ट में नई मशीन अगर बनी बनाई है, आपके पास ओ वी एफ फाइल है, तो उसको यहीं से आप डायरेक्ट ओपन कर लें और आपकी मशीन इंपोर्ट हो जाएगी और डायरेक्टली रन कर लेंगे। एक्सपोर्ट मतलब आपकी मशीन अगर बनी है तो उस मशीन को यहाँ से सेलेक्ट करके एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ये ऑप्शन है। न्यू में आने के बाद एक नया मशीन यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हो। ऐड में आने के बाद भी आप देखो आपकी डायरेक्ट अगर वी एम एस या वर्चुअल मशीन है तो उसको डायरेक्टली यहाँ से ऐड कर देंगे। तो ये सारे ऑप्शंस हैं। तो मेरे पास यहाँ पे मैं डेस्कटॉप पर एक या सिंपल मेरा डाउनलोड मैनेजर के अंदर मैंने रखा हुआ है एक मशीन, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। सिंपल ये है फेडोरा का ऑपरेटिंग सिस्टम। ओके, ये फेडोरा ओएस हमारा यहाँ पे है। मैं इसको क्या करता हूँ, इंस्टॉल करता हूँ। तो मुझे सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, न्यू मशीन। तो सबसे पहले एक नई मशीन सेट करते हैं, उस मशीन का इंपोर्ट एक्सपोर्ट सारा ऑप्शन दिखाऊंगा, स्नैपशॉट कैसे अगर लिया जा सकता है तो करते हैं, एंड कैसे आप मशीन ऐड करेंगे, सारे ऑप्शंस यहीं पे आप लोगों को क्लियर हो जाएंगे, है ना। ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनेगा, बट एक कंप्लीट tutorial इससे रिलेटेड आपको यहाँ पे मिल जाएगा। न्यू पर क्लिक करते हैं, आप अपनी मशीन का नाम कुछ भी दे दीजिए, तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ Fedora, right, F E D O R A, Fedora. And ये मशीन आपका VirtualBox या वी एम एस के अंदर ये स्टोर हो रहा है। अदर ऑपरेटिंग अदर जगह पे आते हैं, डॉक्यूमेंटेशन VirtualBox के अंदर सेलेक्ट फोल्डर मेरा यहाँ पर जाकर इंस्टॉल हो, एंड मैं यहाँ पे ये लिनक्स का है फेडोरा 64 बिट इंस्टॉल कर रहा हूँ। ऑटोमेटिक ये डिटेक्ट कर लेगा, थोड़ा सा स्मार्ट वे से काम करता है। एंड then just आपको नेक्स्ट करना है। फेडोरा के लिए आप रैम सेट कर दीजिए, तो एटलीस्ट मैं यहाँ पे दो जी बी रैम सेट कर देता हूँ, like two zero four eight, and then next करता हूँ। फाइनली यहाँ पे दे रहा है do not add a virtual hard disk, create a virtual hard disk, use an existing hard disk file. तो अगर आप नई हार्ड डिस्क क्रिएट करना चाहते हैं तो ये ऑप्शन, क्रिएट करना चाहते हैं एक अलग फेडोरा का हार्ड डिस्क क्रिएट हो जाए जिसको आप आगे चल के इस्तेमाल कर सकते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट एंड ऐड कर सकते हैं, तो आपको मिडिल वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। बनी बनाई कोई हार्ड डिस्क है तो उसको डायरेक्टली यहाँ से अटैच कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से एक नया हार्ड डिस्क क्रिएट करता हूँ एंड then create option. अब यहाँ पे V D I, V H D, V M D के तीन ऑप्शन है। तो सबसे पहला जो ऑप्शन है वही आप रहने दें, V H D virtual hard disk create करने के लिए सारे ऑप्शंस आप क्रिएट कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो मैं फर्स्ट बाय डिफॉल्ट रहने देता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ। डायनेमिक एलोकेशन डिस्क का रहे या फिक्स्ड साइज आप देना चाहते हैं तो डायनेमिक एलोकेशन रहने दो, ताकि अगर आप बीस जी बी ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए स्पेस देते हो, आगे चल के उसमें कुछ एडिशनल और फाइल रखते हो और बीस जी बी से ज़्यादा जगह लेता है तो वो डायनेमिकली एडजस्ट कर ले आपके सी ड्राइव से। तो ये आपको सेलेक्ट कर लेना है, नेक्स्ट करना है। बाय डिफ़ॉल्ट एट जी बी यहाँ पे है तो मैं इसको कर देता हूँ एटलीस्ट ट्वेंटी जी बी, okay, यहाँ पे, या मैं कर देता हूँ thirty G B, simple two zero twenty G B, okay. And यहाँ पे मैं कर देता हूँ ज़ीरो ज़ीरो। इतना करने के बाद देखो टू टी बी का आपको ये स्पेस देगा, ट्वेंटी जी बी या मैक्सिमम टू टी बी तक आप लेकर जा सकते हैं। क्रिएट करेंगे, आपका ये डन हो गया। अब तो आप कहेंगे कि ऑपरेटिंग सिस्टम वगैरह ऐड नहीं किया ये सब डिटेल्स, तो डोंट वरी, ये आपका मशीन का सेटिंग है या इससे रिलेटेड देखो सारी सेटिंग्स है। सिस्टम की डिटेल्स यहाँ पे है, आप इसको चाहो यहाँ क्लिक करके सेट कर सकते हो। डिस्प्ले रिलेटेड सेटिंग अगर आपको मैनेज करना है क्लिक करके कैसा डिस्प्ले चाहिए, स्टोरेज से रिलेटेड आप यहीं पे मैनेज कर सकते हैं, ऑडियो से रिलेटेड, नेटवर्क से रिलेटेड अगर आप क्लिक करेंगे यहाँ से सारी चीज़ें मैनेज करने का ऑप्शन है, ओके।
तो ये सारी डिटेल्स। DESCRIPTION अगर कोई डिटेल्स चेक कर ऐड करना चाहते हैं इस पर्टिकुलर मशीन से रिलेटेड तो वो भी ऐड कर सकते हैं। इतना ही नहीं, यहाँ से स्टार्ट कर देंगे, बट उससे पहले हमें कुछ सेटिंग में आकर चेंजेस करने होंगे। सेटिंग में आ जाएंगे एंड यहाँ पर देखो आपको कुछ ये आइकन मिलेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे जनरल में आपने जो डिटेल्स दिया है वही है। सिस्टम में आपने जो डिटेल्स दिया है, सिस्टम कितना जीबी रैम क्या है, कैसे है, सब कुछ रहने देना है। डिस्प्ले की सेटिंग में इनेबल थ्री डी एक्सेलरेशन कर दें आप, ताकि अगर एडवांस ग्राफिक की ज़रूरत पड़े आपके वीएमवेयर मशीन को तो यहाँ से ये सेलेक्ट कर ले। ओके, काफ़ी आसानी से सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं। Okay, and then finally storage में आ जाएंगे। स्टोरेज में देखो सारी डिस्क एम्प्टी हैं, वीडीआई मैंने क्रिएट किया हुआ है। एम्प्टी के अंदर आकर अभी आईएसओ फाइल भी ऐड मैं करवा देता हूँ। ऑडियो के अंदर सारा चीज़ रहने देना है। नेटवर्क अगर आप नेट पे रखना चाहते हैं नेट पे, ब्रिज एडॉप्टर कर सकते हैं। ब्रिज एडॉप्टर करने से आपका जो मेन मशीन का एडॉप्टर है उसके साथ आपकी वीएमवेयर की मशीन, सॉरी VirtualBox की मशीन यानी कि वर्चुअल मशीन कनेक्ट हो जाएगी। अगर आप अपने विंडोज़ 10 पर, जैसे कि मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा हूँ विंडोज़ 10, अगर मैं विंडोज़ 10 यहाँ पे अपने विंडोज़ 10 पर कुछ रखा हूँ और इसको शेयर करना चाहता हूँ तो डेफिनेटली हम यहाँ पे सेट कर सकते हैं, सॉरी यहाँ पे सेट करेंगे अपना नेटवर्क एडॉप्टर में ब्रिज एडॉप्टर। इंटरनल एडॉप्टर में क्या होता है कि आपका इंटरनल जितना भी नेटवर्क आपका सेट होगा वीएमवेयर के लिए काम करेगा। होस्ट ओनली मतलब कि इंटरनल एडॉप्टर में ये वीएमवेयर के सारे इंटरनल एडॉप्टर कनेक्ट होंगे। होस्ट ओनली में क्या होगा कि सिर्फ और सिर्फ वीएमवेयर, सॉरी VirtualBox के, नॉट वीएमवेयर, VirtualBox के सारे एडॉप्टर आपस में सिर्फ कनेक्ट होंगे, आपका बेस मशीन से कम्युनिकेशन नहीं होगा। आप एक साथ दो एडॉप्टर रख सकते हैं, एक को नेट पे रख दें और एक को ब्रिज कर दें, ताकि अगर अपडेट वगैरह भी लेना हो तो ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। ओके, बाकी और भी यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, इनका आपको कोई यूज़ नहीं पड़ेगा। ओके, फाइनली एडॉप्टर 2 के अंदर, एडॉप्टर 3 के अंदर ये सब कर सकते हैं। एडॉप्टर 2 में कुछ नहीं अटैच है, ये सारी डिटेल्स। ओके, तो एडॉप्टर 1 है, एडॉप्टर दूसरा भी ऐड करना है तो आप कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। बाकी इसकी डिटेल्स, इसका मैक एड्रेस क्या आ रहा है, इसको रिफ्रेश करना चाहते हैं आपका मैक एड्रेस बदल जाएगा। कभी भी आप जैसे कि एक मशीन पर काम करो, लग रहा है कि आपके वीएमवेयर की मशीन का मैक एड्रेस किसी को पता चल गया, कुछ भी है, तो आप क्लिक करिए यहाँ पे, ऑटोमेटिक ये एक रैंडम मैक एड्रेस जनरेट कर देगा। सीरियल पोर्ट, यूएसबी पोर्ट, सारे ऑप्शंस यहाँ पे हैं, सब सेलेक्ट है, सब ओके है। अब फाइनल आपको स्टोरेज पर आना है। फेडोरा के अंदर देखो यहाँ पे कुछ ऐसा ऑप्शंस दे रहा है, बीस जीबी का हार्ड डिस्क का सब कुछ, लेकिन इसका अभी ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं ऐड है, तो आप एम्प्टी वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट करिए और यहाँ पे देखिए choose a disk. Okay, choose a disk या क्रिएट अ वर्चुअल मशीन। अगर चूज अ डिस्क मैं करता हूँ, डाउनलोड के अंदर आता हूँ, तो यहाँ पे फेडोरा का एक ऑप्शन है, इसको मैं सेलेक्ट करके ऐड कर देता हूँ। वन पॉइंट एट सेवन जी बी का देखो फेडोरा वर्क स्टेशन लाइव आपका रन हो गया। एंड then finally आपको क्या कर देना, ओके, बस हो गया, मशीन आपकी रेडी हो गई। फाइनली आपको स्टार्ट करना है और इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है। वेट करते हैं थोड़ा सा।
इसमें अगर आप VirtualBox को देखेंगे या कंपेयर करेंगे वीएमवेयर के साथ तो VirtualBox काफ़ी लाइट वेट है एंड थोड़ा सा कम फाइन, अ, फीचर फंक्शंस के साथ आता है। तो ये सारी डिटेल्स तो हैं कि वीएमवेयर के कंपेयर में इसमें कम फीचर होते हैं। अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि जस्ट आप सेलेक्ट कर लीजिए क्या सेलेक्ट करना है। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे है start Fedora workstation live, second आपका है test this media and start Fedora workstation live, test करना है मीडिया को एंड ट्रबल शूटिंग ऑप्शन। तो नीचे का कोई मतलब नहीं है, बीच वाले का कोई मतलब नहीं है, फर्स्ट ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। और एक्चुअली ये लाइव ऑपरेटिंग सिस्टम है तो सबसे पहले ये ऑन हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे लाइव को सेलेक्ट करके एंटर करता हूँ एंड ये रन हो जाएगा। And then finally control alt key, control and alt key, अगर आप अपने लेफ्ट साइड वाला कंट्रोल अल्ट की प्रेस करते हैं तो आपका माउस इस तरीके से रिलीज हो जाएगा, क्योंकि इस ब्लैक स्क्रीन पर क्लिक करेंगे तो आपका माउस ऐसे बाहर नहीं आएगा। तो याद रखें ये शॉर्टकट इसलिए मैंने कहा आप लोगों को तैयार करना पड़ेगा। ओके, तो फाइनली देखो मैं अगर यहाँ पे फेडोरा रन कर लिया, अगर मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ तो ऐसे बाहर आपका ऑप्शन नहीं आता तो कंट्रोल अल्ट की प्रेस कर लेंगे, आपका ऑप्शन आ जाएगा। चलिए ठीक है, मशीन हमारी लाइव हो रही है, ऑन करते हैं। ये देखो ऑटोमेटिक, अ, स्ट्रेच हो जा रहा है पूरा का पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे ही मैं एक्सपेंड कर रहा हूँ यहाँ से। तो अभी आप आगे भी चल के इसका डेस्कटॉप रिजोल्यूशन या जो कुछ भी है सेट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे अच्छे भी ऑप्शंस वगैरह मिल जाएंगे। मेन्यू ऑप्शंस आप देख सकते हो यहाँ पे बढ़ गया है, काफ़ी ज़्यादा हो गया है। व्यू आ गया, इनपुट आ गया है, ये सब चीज़ें आ गई हैं। वैसे तो फाइल, मशीन और हेल्प होता है, बट तीन ऑप्शन और मिल जाते हैं। डिवाइसेस में जैसे नई डिवाइस कुछ ऐड करना है जो कुछ भी है तो यहीं से आप ऐड, डिलीट, रिमूव कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। इनपुट कीबोर्ड वगैरह का ये सब दिया हुआ है। इस ऑप्शंस को मैं ज़रूर यहाँ पे समझाऊंगा। जैसे कि यहाँ पे व्यू ऑप्शन में फुल स्क्रीन अगर करना है, कंट्रोल यहाँ sorry host plus F, host मतलब विंडोज़ की के साथ आप इसको प्रेस करेंगे, आप काम कर पाएंगे। अगर मान लिया कि आप जितना ये स्ट्रेच करते हैं, जैसे अभी यहाँ पे देखो ये मैं स्ट्रेच कर रहा हूँ तो इतना ही ऑटोमेटिक हो जा रहा है। तो अगर आप चाहते हैं इस तरीके से आपका नहीं हो रहा है जो कुछ भी है तो एडजस्ट विंडोज साइज के अकॉर्डिंग कर देंगे, या ये option auto resize guest display automatic ये डिस्प्ले मैनेज होता रहेगा। स्नैपशॉट लेना है तो यहीं से टेक स्नैपशॉट ले सकते हैं, रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से रिकॉर्डिंग वगैरह करना है, स्नैपशॉट पे अगर आप क्लिक करते हैं तो होस्ट ई से आपका होगा या इसका पर्टिकुलर स्नैपशॉट आपको मिल जाएगा। मेन्यू बार ऑप्शन है, ये सारे ऑप्शंस हैं। ओके, तो चलो वर्चुअल मशीन का रिजोल्यूशन यहाँ पे देखो अनस्केल्ड आउटपुट है, तो स्केल जैसे ही आप इसको बढ़ाएंगे ऑटोमेटिक ये होता रहेगा। तो ये सारे ऑप्शंस मैंने आपको सिखा दिया। और आप क्लिक करेंगे, जैसे अगर मैं यहाँ पे सीमलेस मोड कर देता हूँ या स्केल्ड मोड कर देता हूँ तो ऑटोमेटिक जैसे आप इसको मान लिया कम ज़्यादा करेंगे ना उस हिसाब से सेट होता रहेगा। ओके, उसके बाद यहाँ पे फेडोरा ट्राई करने का ऑप्शन आ रहा है एंड एक ऑप्शन है install hard hard drive. Install करना है आपको तो इंस्टॉल कर लीजिए, अगर लाइव यूज करके बंद कर देना है तो इसको टेम्परेरी यूज़ करना है तो ये ऑप्शन जा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इंस्टॉल करता हूँ एंड सबसे पहले अगर हमारा एक प्रॉपर तरीके से इंस्टॉल हो जाएगा तो मैं इसका आगे का जो आपके VirtualBox की सेटिंग है, चाहे वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट ऐड करने से रिलेटेड सब कुछ बता पाएंगे। तो वेट करते हैं यहाँ पे, ये थोड़ा सा टाइम लेगा एंड अभी आप लोगों का प्रॉपर इंस्टॉलेशन दिख जाएगा। सो आ गया एंड अब यहाँ पे आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। हमेशा याद रखें hindi मत करिएगा, क्योंकि अगर आप hindi टाइपिंग और ये सब नहीं जानते तो प्रॉब्लम होगी। तो इंग्लिश को सेलेक्ट कर लेंगे, यूनाइटेड स्टेट सेलेक्ट करेंगे एंड then continue पर क्लिक कर देंगे। फाइनल ये ऑप्शन क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर आ जाना है। यहाँ पे कुछ इस तरीके से ऑप्शन है, इंस्टॉलेशन डेस्टिनेशन पूछ रहा है, तो आपने बीस जी बी का हार्ड डिस्क ऐड किया था उसको सेलेक्ट करो। तो बीस जी बी का हार्ड डिस्क ये ऑटोमेटिक सेलेक्ट है और यहाँ से आपको क्या कर देना है, डन कर देना है। डन जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो आपका ये सेलेक्ट हो जाएगा हार्ड डिस्क, जिसके अंदर आपका फेडोरा ओएस इंस्टॉल हो जाएगा बीस जी बी में। चेकिंग हो रहा है यहाँ पे, ओके, तो चेकिंग डन हो गया एंड then begin installation आ गया। बट यहाँ पे डेट और टाइम आप सेट कर दें, क्योंकि एशिया कोलकाता या अपना जो भी है, जैसे इंडिया से हूँ तो यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लूँगा एंड मैं इसको डन कर दूँगा। ओके, अपनी नीड के अकॉर्डिंग जो भी आपका कंट्री है सेलेक्ट करेंगे एंड then finally यहाँ पे बिगन इंस्टॉलेशन पे क्लिक करेंगे। ये फाइव मिनट के आसपास लगेगा। मैं वीडियो को पॉज करता हूँ एंड then five minute में जैसे इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाता है आगे का कंप्लीट सेटअप दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर इंस्टॉलेशन आपका कंप्लीट हो जाता है एंड then finally आपको फिनिश कर देना है। वैसे जितना सोचा था कहीं उससे ज़्यादा टाइम लग गया इंस्टॉलेशन के समय, जितना छोटा इमेज उतना ज़्यादा टाइम यहाँ पे लगा। तो finally finish the installation and then this is the Fedora operating system which I installed in VirtualBox. Okay, तो हमें ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे नहीं पढ़ना है, ना ही समझना है, हमें बस एक मशीन चाहिए थी। मैंने यहाँ पे प्रॉपर इंस्टॉल कर दिया, सब कुछ यहाँ पे रन हो रहा है, ओपन हो रहा है, आप देख सकते हो सारी चीज़ें काम कर रही हैं। अब मेन बात आती है कि कैसे हम लोग इस मशीन पर आगे का काम करेंगे। इस मशीन को पावर ऑफ करना है या जो कुछ भी है तो सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर भी है तो पावर ऑफ का ऑप्शन है, लॉग आउट का ऑप्शन है, आप इस पे करके पावर ऑफ कर दीजिए, ये मशीन पावर ऑफ हो जाएगा। बस ये हमारा काम हो गया। And just machine power off होने के बाद अब हमारे पास ऑप्शंस होने चाहिए कि हम पर्टिकुलर फेडोरा ऑपरेटिंग सिस्टम का या जो भी हमारे पास मशीन है इसका बैकअप कैसे बनाएं, ये सारी डिटेल्स। तो मशीन को प्रॉपर तरीके से बंद हो जाने देते हैं एंड then बाकी का सारा ऑप्शन आपको दिखा देते हैं। फाइनली बस थोड़ा सा ऑप्शंस बचा हुआ है एंड then you can <laughs> आप मास्टर हो जाएंगे।
तो मशीन रन हुआ एंड आफ्टर ऑल ये बंद भी हो गया। फाइनली मैं इसको थोड़ा सा मिनिमाइज़ करता हूँ एंड यहाँ पे मैं माई कंप्यूटर ओपन करता हूँ। माई कंप्यूटर के अंदर अब मैं डॉक्यूमेंट्स के अंदर आ जाता हूँ और यहाँ पर मैं इसका VirtualBox का एक मशीन एक्सपोर्ट कर देता हूँ। जैसे कि अगर मुझे इस मशीन को एक्सपोर्ट करना है तो I can export and then आप देखो यहाँ पे दिया हुआ है न्यू पर क्लिक करने के बाद आप इस पर राइट क्लिक करिए, सेटिंग ऑप्शन इस मशीन से रिलेटेड सेटिंग कर सकते हैं, इसका क्लोन बना सकते हैं, ये सारे ऑप्शंस दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग एक्सपोर्ट टू ओ सी आई और ये सारे ऑप्शंस दिया हुआ है। तो फाइनली अगर आप इसको एक्सपोर्ट करना चाहते हैं you can click on export button. लेकिन अगर टूल्स में आने के बाद मैं एक्सपोर्ट बटन पे क्लिक करता हूँ, फेडोरा यहाँ पे दिया हुआ है, डायरेक्टली आप यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। एक्सपोर्ट कहाँ पे करना, फॉर्मेट आपका ओपन वर्चुअलाइजेशन फॉर्मेट 1.0, तो ये रहने दें या कौन सा है जो भी आपका लेटेस्ट है उसको सेलेक्ट कर लो, या बाय डिफ़ॉल्ट जो सेलेक्ट है वो बेस्ट सेलेक्ट करता है, इसको रहने दो। And write manifest file include ISO images, तो आईएसओ इमेजेस मुझे नहीं करना है, मेरा जो मेन फाइल है ना, सॉरी मैनिफेस्ट, तो मुझे अपना मेन फाइल के साथ सब कुछ नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेशन जो कुछ भी है एज it is अपनी ओवा फाइल को ट्रांसफ़र कर देना है। तो मैं इसको रखूँगा कहाँ पे, डॉक्यूमेंट्स के अंदर फेडोरा डॉट ओवा करके ये ट्रांसफ़र करेगा। फाइनली आप नेक्स्ट कर देंगे। जो ऑप्शन आप यहाँ से सेलेक्ट कर रहे थे आप यहाँ पे राइट क्लिक करके एक्सपोर्ट करने पे वही ऑप्शन आपको डायरेक्टली यहाँ से एक्सपोर्ट करने पर मिल जाएगा। ओके, तो अब जस्ट यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक्सपोर्ट करता हूँ। नेक्स्ट, सॉरी, तो कहाँ पर है फेडोरा हुआ, ओके नेक्स्ट। अब ये कह रहा है कि virtual system one, okay name product ये सारी डिटेल्स दिया हुआ है, एज इट इज आपको रहने देना है एंड then export पर इंस्टॉल और सेंड कर देना है। तो यहाँ पर आपका एक फाइल बन जाएगा, देखो ये है, और ये एट सेकेंड रिमेनिंग कुछ ऐसे दिखा रहा है। एक्चुअली मैं यहाँ पे अप्रॉक्सीमेट ट्वेंटी जी बी रैम पर कर रहा हूँ, तो भी एस एस डी के साथ फिर भी यहाँ पे देखते हैं कितना टाइम लगता है। तो अप्रॉक्स में ये नौ मिनट का समय दिखा रहा है, क्योंकि VirtualBox के अंदर अगर फेडोरा की पूरी डिटेल्स आप चेक करिए तो ये लगभग में साढ़े तीन जी बी, चार जी बी के आसपास फाइल है। तो चार जी बी के लिए ये लगभग में सात मिनट का स्पेस दिखा रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा दिखा रहा है। अगर चार जी बी हम कॉपी करते डायरेक्टली तो विद इन वन और टू मिनट ये हो जाता, बट हो सकता हो ये मशीन है तो टाइम लगा है। तो टेन मिनट वेट करते हैं।
ओके, सो फाइनली यहाँ पे मशीन एक्सपोर्ट हो गई है। एंड अब क्या है ना कि इतना कर लेने के बाद अगर आपका ये, ये देखो पूरा का पूरा जो स्पेस है ओवा फाइल का, सॉरी ओवा, हाँ जी, और ये टोटल 2.55 जीबी का ये स्पेस लिया है। ओके, अगर हम यहाँ से ये मशीन डिलीट कर देते हैं, इन केस ये वाली मशीन को हम यहाँ से क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं। ओके, डिलीट ऑल फाइल भी कर सकते हैं यहाँ से, बट रिमूव ओनली अगर हम करते हैं। ओके, एंड then finally अब यहाँ पे एक्सपोर्ट तो आपने कर दिया, इम्पोर्ट ऑप्शन पे आइए, फाइल को सेलेक्ट करिए। अब यहाँ पे साफ लिख कर आ रहा है ओवा फाइल, OVF की फाइल, तो यहाँ से आप इस फेडोरा को सेलेक्ट करिए, ओके कर लीजिए, नेक्स्ट करिए एंड देन फाइनली ये पूरी डिटेल्स दे रहा है। रैम आपका ये है, डीवीडी, सीडी सब कुछ यहाँ पे डिटेल्स में मेंशन है। एंड देन फाइनली आप इंपोर्ट पे क्लिक कर दीजिए। अब सेम उतना ही टाइम और प्रोसेस लगाएगा ये, एंड देन फाइनली आपका पूरा का पूरा इंपोर्ट करके ऐड कर देगा। आपको ज़रा सा भी यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होगी, बनी बनाई मशीन आपके पास ओपन होके मिल जाएगी और ईजिली आप उसमें लॉगिन करिए और आगे काम करिए। तो कितना आसान है यहाँ पे इस, इस एक्सपोर्ट इंपोर्ट के साथ सारी चीज़ें मैनेज करना। एंड देन फाइनली सारी चीज़ें तो मैंने बता ही दिया। अब ओके, अभी दूसरा ऑप्शन नहीं ओपन होगा जब तक हम ये वाला ऑप्शन कंप्लीट ना हो जाने दें। सो कंप्लीट मशीन यहाँ पे आपकी इंपोर्ट हो जाती है and then finally just click करिए, पावर ऑन करिए और मशीन को यूज़ करिए। तो आपको सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पे बता दिया, कैसे मशीन को ऐड करना है, इंपोर्ट करना है, एक्सपोर्ट करना है, ये सारी डिटेल्स हो गई। अब रिलेटेड नेटवर्क सेटिंग और ये सब अगर रहता है तो आप सेटिंग पर क्लिक करेंगे, अपनी मशीन को सेलेक्ट करके नेटवर्क सेलेक्ट करेंगे। अब मान लिया यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। अगर मान लिया कि आप चाहते हो कि आपका जो ये वर्चुअल मशीन है ये आपके मतलब कि जो एडॉप्टर है यानी फिजिकल मशीन है उससे एक डायनेमिक आईपी ले, यानी कि एक नेट आईपी पर ये इंटरनेट को एक्सेस करे, यानी आपके मेन मशीन की जो आईपी है ना उससे ये कहीं ना कहीं सिक्योर है, है ना, कहीं ना कहीं सिक्योर रहेगा और एक जनरेटेड टेम्परेरी जनरेटेड आईपी मिलेगी नेट के थ्रू, जिसके थ्रू आपका मशीन इंटरनेट भी यूज़ कर पाएगा और सारी डिटेल्स। और जैसे ही अगर आप अपना मैनुअल मशीन पर, मतलब जो भी आपका वर्चुअल मशीन है इस पे अगर कोई आईपी आप चेंज करते हो मैनुअली तो नेट पर ही रहेगा, बट आपकी वर्चुअल मशीन की जो आईपी है वो इंटरनेट से कम्युनिकेट नहीं कर पाएगी। दूसरा ऑप्शन अगर ब्रिज एडॉप्टर करके ओके कर देते हैं तो देखो आपका जो मेन मशीन का एडॉप्टर है इसके साथ ये कनेक्ट हो जाता है और कनेक्ट हो जाने के बाद डायरेक्टली आप अपनी मेन मशीन से इंटरनेट और अपनी मेन मशीन के सारे फीचर फंक्शंस को एक्सेस कर सकते हैं जो भी नेटवर्क सर्विसेज होती हैं। जैसे मान लिया ये फोल्ड ये पीपीटी मैं शेयर करता हूँ और मुझे इस फेडोरा पर एक्सेस करना है तो मैं ब्रिज एडॉप्टर करके क्या कर सकता हूँ, ओके कर दूंगा और इस मशीन का आईपी डालकर इसको एक्सेस कर सकता हूँ। ओके, तो पूरा का पूरा ये ब्रिज एडॉप्टर आपके फिजिकल मशीन से कनेक्ट हो जाता है। और इंटरनल एडॉप्टर यहाँ पे दिया हुआ है।
ये I N T N E T इसके लिए है और ये पर्टिकुलर मतलब इंटरनल नेटवर्क कम्युनिकेशन है, आपके वर्चुअल मशीन के लिए सिर्फ होता है। ओके, एंड अगेन आपका मिल जाता है host only adapters. Host only adapters जो होते हैं ये आपके एक वर्चुअल मशीन किसी दूसरे मतलब कि सेम प्लेटफॉर्म पर दूसरी वर्चुअल मशीन डायरेक्टली आपस में कनेक्ट, कनेक्ट होगी। इसमें जो भी फिजिकल मशीन है और इन सब चीज़ों से कोई कम्युनिकेशन नहीं होगा। ओके, यहाँ पे देखो लिखा हुआ virtual host, virtual box host only ethernet adapter. Okay, and ये सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। होस्ट ओनली एडॉप्टर ये कर सकते हैं, जेनरिक एडॉप्टर ये सब नहीं करना, ये सब पे कुछ नहीं मिलता है, बिल्कुल ब्लैंक है। आपको बस ये ब्रिज, इंटरनल, नेट और होस्ट ओनली एडॉप्टर इसमें से यूज करके कोई भी आप अपनी नेटवर्क सर्विस को यूज कर सकते हैं। अगर मान लिया कोई पेन ड्राइव आप यूज़ कर रहे हो, कोई आप यहाँ पे डिस्क यूज़ कर रहे हो, तो ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। सीरियल पोर्ट, जैसे कि मान लिया नेटवर्क वाला आपको बता ही दिया, अगर मान लिया पेन ड्राइव है, आप कोई पेन ड्राइव आप अटैच करते हो तो यहाँ से देखो उसको प्लस करके, जैसे कि मान लिया हमारा कोई पेन ड्राइव है उसको मैं डायरेक्टली यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ और वो मशीन हमारे वी एम वेयर पर क्या हो जाएगा, काम करना स्टार्ट कर देगा। तो सॉरी, इस हमारे VirtualBox की जो मशीन है, वर्चुअल मशीन, इसके साथ अटैच हो जाएगा, काम करेगा। बहुत आसानी से आप सब मैनेज कर लेंगे आई थिंक। अगर कोई भी डाउट होता है तो मुझे बताना, हम उससे रिलेटेड आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर देंगे। एंड अब बहुत इंपॉर्टेंट कुछ मैसेजेस है, ध्यान से सुने। अगर आप वन टू वन कम्युनिकेशन करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो करें, इंस्टाग्राम का लिंक वीडियो के DESCRIPTION में है, एंड ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। साथ में आप लोग हमारे चैनल पर क्या पढ़ रहे हैं ज़रूर कमेंट करके बताएँ, ताकि उससे रिलेटेड फटाफट मैं वीडियोज़ अपलोड करता रहूँ। मेरा एथिकल हैकिंग का जो स्कूल है, मतलब एथिकल हैकिंग स्कूल चैनल है, इस पर आप ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें, लाइक करके रखें, क्योंकि यहाँ पर भी देखो एक से एक आपको ट्यूटोरियल्स मिलते रहते हैं related security, cyber security, ethical hacking, इन सब चीज़ों से रिलेटेड। ओके, तो ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करके रखेंगे। एंड वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं, लाइक करें, आपका लाइक हमारे मतलब कि पर्टिकुलर यूट्यूब कंटेंट को प्रमोट करता है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक रीच होती है। तो आपका ये जो लाइक और इसका सपोर्ट है ये काफ़ी बेटर हमारे मतलब कि हमको मोटिवेट करता है। एंड नेक्स्ट वीडियोस जल्दी ही आप लोगों को मिलेगी। और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट कर देना, और वन टू वन मैसेज करना है तो डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मैसेज कर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.